आज हम कक्षा ग्यारह में पढ़ाई जाने वाली राम नरेश त्रिपाठी की कविता, पथिक कविता, इसकी व्याख्या करेंगे। इसमें कविवर ने बताया है कि प्रकृति कितनी मनोहर है और प्रकृति की इन चीज़ों को देख करके हमें ऐसा लगता है कि मानो हम पथिक हैं, हम यात्री हैं इस संसार के। और प्रकृति की इन चीज़ों को देखकर जैसा कि स्वाभाविक है, हर किसी मनुष्य का मन करता है कि वो भी इनके ऊपर बैठ कर घूमे, इन चीज़ों को छू कर देखे। पहला जो हमारा पैराग्राफ है, उसमें कविवर यही कल्पना कर रहे हैं क्योंकि उनके सामने सूर्य है, वो उदित हो रहा है और सामने में समुद्र की लहरें हैं। तो उसका जो प्रतिबिंब दिखाई देख रहा है पानी के अंदर तो वो मन ही मन में चाह रहे हैं तो उनकी चाह क्या है? प्रतिक्षण प्रतिक्षण होता है प्रत्येक पल, कि पल पल में नूतन नवीन वेश बनाकर रंग बिरंग निराला, निराले अनोखे, कि प्रतिपल प्रत्येक क्षण नया नया वेश बनाकर रंग बिरंगी और अनोखी ऐसी रवि के सम्मुख थिरक रही हैं। रवि के सम्मुख होता है सामने, कि सूर्य के सामने है वो थिरक रही हैं, मानो नाच रही हैं। थिरकना होता है नाचना। थिरकना होता है नाचना कि नभ में वारिद माला, वारिद होता है बादल, बादलों की जो माला है वो मानो कि आकाश में नए नए प्रतिपल प्रत्येक क्षण रंग बिरंगे वेश बना करके रवि के सम्मुख सूर्य के सामने नाच रही हैं। क्योंकि सूर्य है वो उदित हो रहे हैं और आकाश में बादल हैं वो इधर उधर फैलते हुए नजर आ रहे हैं। कभी वो सूर्य के प्रकाश के कारण लाल रंग के, कभी काले, कभी सफ़ेद, कभी पीले ऐसे रंग के दिखाई दे रहे हैं। तो कवि कल्पना कर रहे हैं मानो सूर्य के सामने बादलों की जो माला है वो नए नए वेश धारण करके नाच रही है। अब कवि कहते हैं, नीचे नील समुद्र मनोहर, कि उनके नीचे, जैसा कि अभी बताया था कि कवि हैं, बैठे ऐसी जगह पर हैं जहाँ सामने में समुद्र है और साथ में ही सूर्य है वो उदित हो रहा है। तो नीचे है वो नीले रंग का समुद्र है जो मनोहर है, मन को अच्छा लगने वाला है। ऊपर नील गगन और ऊपर है वो नीला आकाश है। नीचे मन को अच्छा लगने वाला नीला समुद्र का पानी फैला हुआ है, समुद्र है और ऊपर नीले रंग का आकाश है। तो कवि कल्पना कर रहे हैं, अपने मन ही मन में सोच रहे हैं कि घन पर, घन होते हैं बादल, कि बादलों के ऊपर बैठकर मैं भी बीच में विचरण यही चाहता मन कि मैं भी इन बादलों के ऊपर बैठकर आकाश में विचरण करूँ। जैसे कई बार हमारा मन करता है बादलों को लगातार देखते रहने के बाद कि हम भी ऐसा होता कि इन बादलों पर बैठकर आकाश का भ्रमण कर पाते।